हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं sajida। तो दोस्तों, आज के इस रिक्वेस्टेड वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही सिंपल और सरल सा नुस्खा, जो कि है मकड़ियों को भगाने के लिए। बहुत ही आसानी से आप अपने घर की सारी मकड़ियों जालों को ख़त्म कर सकते हो, भगा सकते हो। अगर आपके घर में है मकड़ी वगैरह तो आप इस नुस्खे को ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको 100% रिज़ल्ट देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और लाइक और शेयर करना ना भूलें। जब भी आपको वीडियो पसंद आए उसके बाद ही करना है। तो चलिए फटाफट से वीडियो शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं एक बॉल ले लेती हूँ। दोस्तों, आपको मैं हर वीडियो में बता देती हूँ कि मैं ये बर्तन को अपने किचन में इस्तेमाल नहीं करती हूँ। तो इस तरह से कोई भी बर्तन आपके पास है फालतू, जो कि आप उसको इस्तेमाल कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने एक गिलास पानी लिया है। आप कितनी क्वांटिटी में ये स्प्रे बनाना चाहते हो वो हिसाब से पानी ले सकते हो। तो यहाँ पे मैंने एक गिलास लिया हुआ है। अब हमें सबसे पहले इसमें ऐड करना है नमक। नमक बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है दोस्तों इस नुस्खे में। नमक को मिक्स करना है अच्छे से। अगर आपके पास इस तरह का नमक नहीं है तो आप जाड़ा वाला नमक भी ले सकती हैं, नहीं तो ये नॉर्मली नमक सबके घरों में होता है। अब मैं यहाँ पे आधा कप विनेगर ऐड कर रही हूँ, वाइट विनेगर। जी हाँ दोस्तों, वाइट विनेगर बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होता है और इसकी स्मेल भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है, जो कि मकड़ियों को बिल्कुल पसंद नहीं आती है। साथ ही मैं इसमें आधा जो है नींबू का टुकड़ा वो ऐड करूँगी। आप देख सकते हो यहाँ पर जो भी मैंने ऐड किया है वो पूरी तरह से खट्टा है दोस्तों, इसमें कुछ भी नॉर्मल नहीं है। विनेगर इतना खट्टा होता है, नींबू भी हमने ऐड किया है और साथ ही नमक भी ऐड किया हुआ है। तो इन सबको अच्छे से मिक्स करना है, काफ़ी अच्छे से मिक्स हो जाएगा ये दोस्तों, देख सकते हो आप, इजीली हो जाता है। तो इन सबको मिक्स करने के बाद आपको क्या करना है, किस तरह से आपको इस्तेमाल करना है, वो मैं सारा कुछ आपको बताऊंगी। तो चलिए मैं आपको सबसे पहले बताती हूँ कि आपको किस तरह से किस बॉटल में स्टोर करना है। अगर आपके पास कोई भी खाली बॉटल है या फिर आप कोई नॉर्मल बॉटल में भी आप स्टोर कर सकते हो। करीबन आप ये 1 से 2 महीने तक का स्टोर कर सकते हो दोस्तों, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगा क्योंकि इसमें नेचुरल चीज़ें हमने ऐड किया हुआ है। तो मैं इसी गिलास में मैं इसको ऐड कर लेती हूँ और इस तरह से स्प्रे बॉटल में ऐड करूँगी दोस्तों, इसमें डाल दूँगी ताकि स्प्रे करने में बहुत ही आसानी हो। अगर आपके पास इस तरह से बॉटल नहीं है, नॉर्मल बॉटल में भी आप रख सकते हो, लेकिन आपको उसमें क्या करना है, लेबल लगा के रखना है, बच्चों से दूर रखना है दोस्तों।
और उसका इस्तेमाल भी आप कर सकते हो आसानी से। इजीली आप इस तरह से भी रख सकते हो, कर सकते हो। तो झटपट से ये बनकर रेडी हो गया है। आप इसे शेक करके आप स्प्रे कर दीजिए जहाँ जहाँ मकड़ी के जाले हैं, मकड़ी है। और सबसे पहले कोने कोपचे में जो भी जाले वगैरह है उन कोनों को बंद कर दीजिए और फिर ये हंड्रेड परसेंट काम करने लगेगा। तो झटपट से ये नुस्खा रेडी हो गया है। आप लोग को कैसा लगा है कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए। और हाँ, मैं मिलूंगी फिर से नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.